हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 11वीं का जो पेपर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड हॉर्टिकल्चर का, उसके बारे में। समय आपका ढाई घंटे रहने वाला है और टोटल मार्क्स आपके रहने वाले हैं पचहत्तर नंबर। तो जितने भी क्वेश्चन हमने इंक्लूड किए हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसलिए एक भी क्वेश्चन को मिस ना करें, सारे क्वेश्चनों को जरूर देखें। इनमें से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो आइए बिना देरी स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, जिसमें आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने को मिलेंगे, यानी कि चार ऑप्शन मिलेंगे आपको, ए बी सी है, उनमें से एक विकल्प का आपको चयन करना है। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन में कौन कौन से क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, धान कौन सी सहिष्णु फसल है? तो यह है अम्ल। दूसरा है, मृदा क्षरण एक प्रक्रिया है, तो यह कौन सी प्रक्रिया है? यह भौतिक प्रक्रिया है। थर्ड है, प्राथमिक भू परिष्करण यंत्र है, तो यह है हल। फोर्थ नंबर है, हमारे देश में दलहन का बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इसका जो आंसर रहेगा वह रहेगा Madhya Pradesh, option number D. Fifth question है, भारतवर्ष सर्वाधिक प्रचलित है, तो ये किस लिए प्रसिद्ध प्रचलित है? मिश्रित कृषि के लिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला है, मूंगफली, अरहर कौन सी फसलों के उदाहरण है? तो ये दलहन फसलों के उदाहरण है। दूसरा है, बहुफसली खेती करने में किसकी समस्या बढ़ जाती है? तो यह सस्य सघनता बढ़ जाती है। थर्ड है, बर्फ की नदियों को क्या कहते हैं? इन्हें कहती हैं हम ग्लेशियर। फोर्थ है, मृदा में क्या कितनी वायु होती है? तो इसमें पच्चीस परसेंट वायु होती है। फिफ्थ है, मृदा की खाली जगह संरचना कृषि हेतु सर्वोत्तम होती है, तो यह है क्रम्बी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे फॉलो करके रखें, जिससे वहाँ से आपको सारी अपडेट और पीडीएफ वगैरह मिल सके। तो आइए बढ़ते हैं आगे। थर्ड क्वेश्चन में आपको एक वाक्य में उत्तर देना है या फिर एक शब्द के अंदर। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय आर्थिक विकास का मुख्य आधार क्या है? तो यह है कृषि। सेकंड है, सिंचाई में जल का कुल कितने प्रतिशत भाग खर्च होता है? तो यह नब्बे परसेंट भाग। थर्ड है, एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु का नाम लिखिए। तो इसका जो आंसर रहेगा वह रहेगा राइजोबियम। फोर्थ है, मृदा में उपस्थित जल को कहते हैं, तो इसे कहते हैं मृदीय जल। और फिफ्थ है, कृषि के लिए सबसे अच्छी मृदा कौन सी होती है? तो ये होती है दोमट मृदा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, सत्य असत्य लिखिए। तो पहला है, स्केलेटन मिट्टी चमकीली होती है, ये बिल्कुल सत्य है। दूसरा है, मृदा जीवाणु अपना कार्य ठीक ढंग से नहीं करते हैं, तो ये गलत है। थर्ड है, लाख नामक पदार्थ पौधे से प्राप्त होता है, यह गलत है। फोर्थ है, शुष्क खेती की प्रमुख समस्या नमी संरक्षण है, बिल्कुल सही है। फिफ्थ है, फसल चक्र पौधों की को बीमारियों से बचाता है, ये भी सत्य है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, फसल उत्पादन की परिभाषा लिखिए अथवा फसल उत्पादन के दो महत्वपूर्ण सॉरी दो महत्व लिखिए। तो यहाँ से आपके लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे अथवा वाले, दोनों में से एक करना है आपको।
तो यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन था। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, खरपतवार क्या है अथवा खरपतवार से हानियाँ लिखिए। सेवंथ है, जैविक खेती से क्या तात्पर्य है अथवा सहकारी खेती के दो लाभ लिखिए। फोर्थ नंबर है, फसल चक्र की परिभाषा लिखिए अथवा ऋतु के अनुसार फसलों को कितने वर्गों में बांटा जा सकता है ये बताइए। प्रश्न संख्या नौ है, मृदा गठन से क्या तात्पर्य है अथवा अम्लीय मृदा की परिभाषा लिखिए। प्रश्न संख्या दस है, मृदा कटाव किसे कहते हैं अथवा हैरो किस कार्य हेतु उपयोग किया जाता है बताइए। प्रश्न संख्या बारह है, कर्षण के मुख्य यंत्रों के नाम लिखिए अथवा सिंचाई के पांच उद्देश्य लिखिए। प्रश्न संख्या तेरह है, फसल चक्र से होने वाले लाभ लिखिए अथवा मिश्रित फसल के कोई चार लाभ लिखिए। प्रश्न संख्या चौदह है, फसलों का सस्य वैज्ञानिक वर्गीकरण लिखिए अथवा उत्तम फसल चक्र के कोई चार महत्वपूर्ण लक्षण लिखिए। पंद्रह नंबर है, राजकीय खेती के प्रमुख चार लाभ लिखिए अथवा रेचिंग खेती के दो गुण और दो अवगुण लिखिए। प्रश्न संख्या सोलह है, विश्व व्यापार जगत में भारतीय कृषि उत्पादों की भूमिका लिखिए अथवा राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में कृषि के चार महत्व लिखिए। प्रश्न संख्या सत्रह है, उद्यान विज्ञान की परिभाषा, विभाग और प्रमुख चार लाभ लिखिए अथवा मृदा के किन्हीं पांच भौतिक गुणों को संक्षेप में लिखिए। प्रश्न संख्या अठारह है, अम्लीय और क्षारीय मृदा में अंतर लिखिए अथवा अम्लीय मृदाओं को सुधारने की पांच विधियां लिखिए। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.